दोस्तों, स्वागत करता हूँ उस जहां में जहां सिर्फ कहानियां ही नहीं जज्बात भी। तो आइए नई कहानी शुरू करते हैं, जो है sherlock holmes की the adventure of the Greek interpreter. इसका हिंदी वर्जन यूनानी अनुवादक या यूनानी ट्रांसलेटर। कहानी को सुनने से पहले चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी हिट कीजिए, और अगर कहानी पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। sherlock holmes की और भी कहानियाँ सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए प्लेलिस्ट की लिंक को ज़रूर चेक करें। तो आइए दोस्तों, आज की कहानी शुरू करते हैं। मैंने अपने आप को कैब में बैठे पाया, लेकिन जब मैं उसमें बैठ गया तो मुझे शक हुआ कि ये वो गाड़ी नहीं है जिसकी बात उसने हमसे पहले की थी। वो तो लंदन को शर्मिंदा करने वाली चार पहियों वाली पुरानी खटारा से बड़ी थी। उसकी अंदरूनी सजावट हालांकि कुछ घिसी हुई थी, फिर भी अच्छी क्वालिटी वाली थी। मिस्टर लेटिमर मेरे सामने बैठ गए और हम चेरिंग क्रॉस होते हुए शॉफ्टेसबरी एवेन्यू की तरफ चल पड़े। मैंने ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट के गोल चक्कर पर लगे साइन बोर्ड को देखा, जहां से एक रास्ता केंसिंगटन की तरफ जाता था। तभी अचानक मेरे साथी के अजीब बर्ताव की वजह से मेरी जुबान बंद हो गई। उसने बहुत डरावनी एक छड़ी निकाली और उसके खोल में अपनी जेब से निकालकर सीसा भर दिया और बार बार उसे आगे पीछे लहराने लगा, मानो वो उसके वजन और मजबूती को चेक कर रहा हो। इसके बाद एक भी अल्फाज बोले बिना उसने छड़ी अपनी बगल में रख दी। ये सब करने के बाद उसने दोनों तरफ की खिड़कियां नीचे गिरा दी। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि शीशों को मोटे कागज़ से ढक दिया गया था ताकि मैं बाहर कुछ ना देख सकूं। उसने कहा, मिस्टर मिलस, मुझे आपका सीन रोकने का दुख है। सच्चाई ये है कि मैं नहीं चाहता कि आप देखें कि हम कहाँ जा रहे हैं। अगर आप वहाँ किसी तरह दोबारा पहुँच गए तो मुझे सचमुच बड़ी तकलीफ़ होगी। जैसा कि आप सोच सकते हैं, उसके ऐसा कहने से मुझे गहरा धक्का लगा था। मेरा साथी चौड़े कंधों वाला एक ताकतवर इंसान था। हथियार को छोड़ दें तो भी मेरे पास उससे मुकाबला करने की ज़रा भी हिम्मत नहीं थी। मैंने हकलाते हुए कहा, मिस्टर लेटिमर, ये तो आप बड़ा अजीब बर्ताव कर रहे हैं। आपको पता होना चाहिए आप जो कुछ कर रहे हैं वो गैर कानूनी है। अगर आप चाहें तो इसे आप मेरी मनमानी कह सकते हैं, लेकिन मिस्टर मेलस, मैं आपको वार्निंग देता हूँ कि अगर आपने आज रात को किसी भी वक्त अलार्म बजाने या मेरे ख़िलाफ़ कुछ भी करने की कोशिश की तो आपके लिए बहुत बुरा होगा। आप इस बात पर ध्यान रखें कि कोई नहीं जानता कि इस वक्त आप कहाँ हैं, और ये भी समझ लें कि चाहे आप इस गाड़ी में हों या ना हो, मेरे घर में हर तरह से मेरे गिरफ्त में रहेंगे।
उसके लफ्ज़ तो हालांकि शांत थे, लेकिन उसके कहने का अंदाज बड़ा ही भयानक था। मैं चुपचाप बैठा हैरान होकर सोच रहा था कि इतने अजीब तरीके से मेरी किडनैपिंग के पीछे क्या वजह हो सकती है। वजह चाहे जो भी हो, वो तो पूरी तरह साफ था कि मेरी खिलाफत का कोई फ़ायदा नहीं था। मेरे पास चुपचाप बैठकर इंतज़ार करने के अलावा कोई चारा नहीं था। हम लगभग दो घंटे तक चलते रहे, फिर भी मुझे इस बात का सुराग नहीं लगा कि आखिर हम कहाँ जा रहे हैं। कभी कभी जब पहियों के खड़खड़ाने की आवाज़ आती तो हमें सिर्फ इतना पता चलता कि जगह उबड़ खाबड़ थी, और जब चिकना रास्ता आता तो पहियों के खड़खड़ाने की आवाज़ बंद हो जाती। उस दूर दराज इलाके में ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिसे देखकर मैं तय कर पाता कि वो कौन सा इलाका है। हर एक खिड़की पर कागज़ लगा हुआ था जिससे बाहर की रोशनी अंदर नहीं आ पाती थी। इसके अलावा खिड़कियों पर बाहर की तरफ लगे नीले पर्दे की वजह से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। हम पॉल मॉल से सवा सात बजे चले थे। उस वक्त मेरी घड़ी में पौने नौ बजे थे जब एक जगह पर हमारी गाड़ी पूरी तरह रुक गई। मेरे साथ जा रहे आदमी ने जब खिड़की गिराई तो मुझे एक छोटा गेट दिखाई पड़ा जिसके ऊपर एक लैंप जल रहा था। जैसे ही मैं फुर्ती से नीचे उतरा, दरवाज़ा खुल गया और मैं हैरान परेशान सा एक कमरे में पहुंच गया। कमरे के अंदर एक रंगीन लैंप जल रहा था जिसे धीमा कर दिया गया था, और मैं इसके अलावा कुछ नहीं देख सका कि कमरा बहुत बड़ा था और उसमें तस्वीरें लटक रही थीं। धीमी रोशनी में मैंने देखा कि दरवाज़ा खोलने वाला आदमी दुबला पतला और अधेड़ उम्र का था और उसके कंधे गोल थे। जब वो मेरे कुछ पास आया तो मैंने देखा कि उसने चश्मा पहना हुआ है। उसने पूछा, क्या ये मिस्टर मेलस हैं? हाँ। Very nice, very nice. Mister Melus, मुझे उम्मीद है कि आपके आने में कोई तकलीफ़ नहीं हुई होगी, लेकिन हम आपकी मदद के बिना आगे नहीं बढ़ सकते थे। अगर आप हमारे साथ ढंग से पेश आएंगे तो आपको कोई अफसोस नहीं होगा, लेकिन अगर आपने कोई चालाकी दिखाई तब तो भगवान ही आपका मालिक है। वो कुछ डरा डरा सा हकला कर बोल रहा था, लेकिन बीच बीच में वो हंस भी पड़ता था। लेकिन उसने भी मुझे धमकाने के अलावा और कुछ नहीं किया। मैंने पूछा, आप मुझसे क्या चाहते हैं? हमारे यहाँ एक यूनानी जेंटलमैन आए हुए हैं, हमें उनके सवालों के जवाब चाहिए, लेकिन आपसे जैसा करने के लिए कहा जा रहा है, अगर आप वैसा नहीं करेंगे तो समझ लीजिएगा कि आप पैदा ही नहीं हुए थे। उसकी घबराहट भरी हकलाहट दोबारा सुनाई पड़ी। अपनी बात पूरी करके वो मुझे सजे धजे कमरे में ले गया, लेकिन उसमें भी वही हालत थी। उस कमरे का लैंप भी धीमा जल रहा था क्योंकि उसकी बत्ती आधी नीचे गिरा दी गई थी। वो कमरा भी काफ़ी बड़ा था और उसमें फर्श पर गलीचा भी बिछाया गया था।
जो उसकी खुशहाली दिखा रहा था। कमरे में मुझे कुछ मखमली कुर्सियाँ, संगमरमर का फायरप्लेस और एक जापानी आर्म गार्ड लटका हुआ मिला। लैंप के नीचे एक कुर्सी रखी थी और उस अधेड़ आदमी ने मुझे उस पर बैठने का इशारा किया। नौजवान मुझे वहाँ बिठाकर चला गया, लेकिन कुछ पल बाद वो दूसरे दरवाजे से एक दूसरे आदमी के साथ लौटा। वो आदमी एक ढीला ढाला गाउन पहने हुए था। वो धीरे धीरे हमारी तरफ आगे बढ़ा। जब वो लैंप की रोशनी के नीचे आया तो मैं उसे देखकर दंग रह गया। वो बहुत ही डरा हुआ और कमज़ोर दिखाई दे रहा था। उसकी आंखें उसकी सेहत के मुकाबले ज़्यादा चमकीली थी, लेकिन उसकी जिस्मानी कमज़ोरी से ज़्यादा चौंकाने वाली बात यह थी कि उसके चेहरे पर प्लास्टर लगा हुआ था और उसके मुंह को एक चौड़ी पट्टी से बंद किया गया था। बूढ़ा आदमी कुर्सी पर बैठने की बजाय गिरते हुए बोला, हेराल्ड, क्या आपके पास स्लेट है? अगर इसके हाथ ढीले कर दिए गए हों तो इसे एक पेंसिल दे दो। मिस्टर मेलस, जब आप इससे सवाल पूछेंगे तो ये लिखकर उसका जवाब देगा। सबसे पहले आप इससे ये पूछिए, क्या ये कागजात पर दस्तखत करने को तैयार है? उस आदमी की आंखों से चिंगारी निकलने लगी। उसने स्लेट पर यूनानी भाषा में लिखा, कभी नहीं। उसके बाद मैंने पूछा, तब तो तुम जानते ही हो कि तुम्हारा इंतज़ार कौन कर रहा है। मुझे मेरी कोई परवाह नहीं, उसने जवाब में लिखा। ये हमारी आधी अधूरी सवाल जवाब के कुछ नमूने हैं। मुझे बार बार उसे ये पूछने के लिए मजबूर किया गया कि क्या वो जिद छोड़कर दस्तावेज़ों पर दस्तखत करेगा। उसने नाराज़ होकर बार बार वही जवाब दिया, लेकिन तभी मुझे एक खुशगवार तरकीब सूझी। मैंने हर एक सवाल से पहले कुछ अपनी तरफ से जोड़ दिया ताकि मैं ये जान सकूं कि मुझे जबरन उठा कर ले गए लोगों की समझ में कुछ आया कि नहीं। जैसे ही मुझे पता चला कि उनकी समझ में कुछ नहीं आया, मैंने उनके साथ बहुत ही ख़तरनाक खेल शुरू कर दिया। हमारी बातचीत कुछ इस तरह थी, तुम्हारी ज़िद का कोई लाभ नहीं है। तुम कौन हो? मुझे कोई परवाह नहीं, मैं लंदन में एक अजनबी हूँ। तुम्हारी किस्मत तुम्हारे हाथ में है। तुम यहाँ कितने दिनों से हो? होने दो, तीन हफ्ते से। जायदाद तुम्हारी कभी नहीं हो सकती। तुम्हें क्या दिक्कत है? ये बात इन बदमाशों को पता नहीं चलनी चाहिए। ये लोग मुझे भूखा मार रहे हैं। अगर तुम दस्तखत कर दोगे तो आज़ाद हो जाओगे। किसका घर है ये? मैं कभी दस्तखत नहीं करूँगा, मुझे नहीं पता। तुम उसकी कोई सेवा नहीं कर रहे। तुम्हारा नाम क्या है? उससे मेरी बात कराइए। क्रेटाइट्स। दस्तखत करने के बाद तुम उससे मिल सकते हो। तुम कहाँ से हो?
तब तो मैं उससे कभी नहीं मिलना चाहूँगा। एथेंस। मिस्टर होम्स, अगर मुझे पाँच मिनट और मिल जाते तो शायद मैं उनकी नाक के नीचे से सारी कहानी निकाल लेता। शायद मेरे अगले सवाल के बाद सारा मामला साफ हो जाता। लेकिन तभी अचानक दरवाज़ा खुला और कमरे में एक औरत आ गई। मैं उसे अच्छी तरह नहीं देख पाया, लेकिन इतना ज़रूर समझ गया था कि वो एक सुंदर काले बालों वाली लंबी औरत थी और उसने एक ढीले ढाले सफ़ेद गाउन जैसी कोई चीज़ पहन रखी थी। उसने टूटी फूटी अंग्रेजी में कहा, हेराल्ड, मैं वहाँ ज़्यादा देर तक नहीं रुक सकती। ये तो इतनी सुनसान जगह है कि हे भगवान, ये तो पॉल है। उसके आखिरी लफ्ज़ यूनानी भाषा में थे और तभी उस कैदी बने आदमी ने एक झटके से अपने मुंह पर लगा प्लास्टर फाड़ कर फेंक दिया और सोफी सोफी कहकर चिल्लाते हुए उस औरत को अपनी बाहों में भर लिया। उनका मिलन कुछ ही मिनट में जुदाई में बदल गया, क्योंकि नौजवान ने अचानक औरत को पकड़कर दूसरे कमरे में धक्का दे दिया। आधेड़ आदमी ने कमज़ोर कैदी को अपने काबू में ले लिया और दूसरे दरवाजे से किसी दूसरे कमरे में ले गया। कुछ पल के लिए मैं खुद को अकेला पाकर अपने पैरों पर खड़ा हो गया और ये पता लगाने की कोशिश करने लगा कि जहां मुझे पकड़ कर लाया गया है वो कौन सी जगह थी। किस्मत से मैं एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा, क्योंकि दरवाजे पर वो बूढ़ा आदमी मेरी तरफ टकटकी लगाए देख रहा था। उसने कहा, हमारा काम बन गया मिस्टर मेलस। आप तो जानते ही हैं कि हम आपको भरोसे में लेकर अपने निजी काम के लिए लाए हैं। अगर मेरे यूनानी बोलने वाले दोस्त पर पूर्व की तरफ लौटने का दबाव ना होता तो हम आपको कतई परेशान नहीं करते। इसलिए हमारे लिए किसी ऐसे आदमी को ढूंढना ज़रूरी था जो उसकी जगह ले सके, और हम खुशनसीब थे कि हमें आपकी काबिलियत की जानकारी थी। मैंने शुक्रिया अदा किया। उसने मेरी तरफ आगे बढ़ते हुए कहा, ये पाँच पाउंड हैं और मुझे उम्मीद है कि आपकी फ़ीस के लिए काफ़ी हैं। उसने मेरी छाती पर थपकी देते हुए कहा कि इस बात को ध्यान में रखना कि अगर तुमने हमारे या इस जगह के बारे में किसी को कुछ भी बताया तो केवल भगवान ही तुम्हारी जान बचा सकते हैं। मैं आपको नहीं बता सकता कि मैं कितनी बुरी तरह डर गया था उस खूंखार आदमी से। लैंप की रोशनी में आने के बाद मैं उसे अच्छी तरह पहचान सकता था। उसका चेहरा फीका और सूजा हुआ था। उसकी छोटी छोटी दाढ़ी उलझी हुई और बेकार थी। वो बोलते वक्त अपना चेहरा आगे की तरफ कर लेता था और उसके होंठ और पलकें सेंट वाइटस के नाच की तरह थिरक रहे थे। मैं ये अंदाज़ा लगाने में नाकाम रहा कि उसकी हकलाहट भरी हंसी किसी दिमागी बीमारी का कोई लक्षण तो नहीं। उसके चेहरे का डर उसकी आंखों में झलकता था। उसने कहा, अगर तुम हमारा राज किसी को बताओगे तो हमें हमारे आदमियों से पता चल जाएगा कि तुमने हमारे साथ धोखा किया है। बाहर बग्घी तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, उसमें बैठो और मेरा साथी तुम्हें वापस पहुंचा आएगा।
मैं बड़े कमरे से निकलकर फ़ौरन गाड़ी में बैठ गया और दोबारा पेड़ों और बगीचों की एक झलक लेने लगा। मिस्टर लैटिमर भी मेरे पीछे पीछे आकर बिना कुछ बोले मेरे सामने गाड़ी में बैठ गए। हम शांत होकर एक थकाऊ यात्रा पर निकल पड़े। वापस आते वक्त आधी रात के बाद खिड़कियाँ उठा दी गई थीं। मेरे हमसफ़र ने कहा, मिस्टर मिलर्स, अब आप यहाँ उतर जाइए। मुझे आपको आपके घर से दूर छोड़ने का दुख है, लेकिन मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। अगर आपने हमारी गाड़ी का पीछा करने की कोशिश की तो इसका नतीजा आपके लिए ख़तरनाक होगा। उसने बात ख़त्म करते ही दरवाज़ा खोल दिया और मैं अभी ठीक से उतर भी नहीं पाया था कि गाड़ीवान ने घोड़े को चाबुक मारकर दौड़ा दिया। मैंने हैरान होकर आसपास देखा। मुझे एक सुनसान और बंजर मैदान पर उतार दिया गया था, जिसके चारों तरफ कटीली झाड़ियाँ थीं। उस जगह से काफ़ी दूर घरों की कतारें थीं, जिनकी ऊपरी खिड़कियों से इक्का दुक्का लैंप जलते दिखाई दे रहे थे। उसकी दूसरी तरफ रेलवे के सिग्नल की लाल बत्ती दिखाई दी। हमें वहां तक लाने वाली गाड़ी पहले ही आंखों से ओझल हो चुकी थी। मैं अपने इर्द गिर्द देखकर अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था कि इस धरती पर ये कौन सी जगह है जहां मैं इस वक्त खड़ा हूं। तभी अंधेरे में मैंने किसी आदमी को अपनी तरफ आते देखा। जब वो मेरे करीब आया तो मैं समझ गया कि वो रेलवे का एक कुली था। क्या तुम बता सकते हो कि ये कौन सी जगह है? मैंने पूछा। वॉन्ड्सवर्थ कॉमन, उसने बताया। क्या मुझे शहर जाने के लिए कोई ट्रेन मिल सकती है? अगर आप यहाँ से एक मील या कुछ ज़्यादा पैदल चलें तो क्लेम्पहैम जंक्शन आ जाएगा, जहाँ से आपको विक्टोरिया जाने वाली आखिरी गाड़ी मिल सकती है। मिस्टर होम्स, ये था हमारे अभियान का अंत। मुझे नहीं मालूम कि मैं कहाँ था, ना ही मुझसे बात करने वाला कोई आदमी था, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानता था कि गलत काम होने जा रहा था और अगर मैं कर सकूं तो उस दुखी इंसान की मदद ज़रूर करना चाहूँगा। मैंने इस घटना का सारा किस्सा अगले दिन माइक्राफ्ट के साथ साथ पुलिस को भी सुना दिया था।
दोस्तों, कहानी अब भी जारी है। इसका अगला भाग सुनने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट करते चलें ताकि आने वाले एपिसोड की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में।